सो गाइस मेरे घर में लगा हुआ है एक्साइटल वाला इंटरनेट एंड उन्हीं का ही मॉडम जो है वो मैंने यहाँ पे लगा रखा है। एंड सबसे बड़ा इशू मेरे को यहाँ पे ये आता है कि मेरे को जो रेंज है वो नहीं मिल पाती है। सो, uh, तीन मेजर इश्यूज आते हैं जब भी आप घर में uh, जो इंटरनेट है उसको लगाते हैं। आपका अगर मॉडम अच्छा नहीं है आपका अगर राउटर अच्छा नहीं है तो आपको इन तीनों इश्यूज के साथ गुजरना पड़ता है। सबसे पहला इशू आता है रेंज। जैसे मैंने आपको बताया कि यार मेरा बिल्कुल सेंटर ऑफ द हाउस के अंदर जो है वो राउटर लगा रखा है मैंने, एंड जब मैं बिल्कुल बैक ऑफ द हाउस चला जाता हूँ या फ्रंट पे आ जाता हूँ, रोड की तरफ, गेट की तरफ आ जाता हूँ, तो जो कनेक्टिविटी है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इशू आ जाता है। मतलब ऑलमोस्ट 25-30 फीट की रेंज जो है वो हमारा राउटर कवर कर पाता, उससे ज़्यादा नहीं कवर कर पाता, जो कि काफ़ी ज़्यादा इशू देता है। क्योंकि जब आप एक कमरे से दूसरे कमरे में जा रहे हो और आपको फिर बफरिंग हो रही है, आप वीडियोस प्रॉपरली नहीं देख पा रहे, सर्फिंग प्रॉपरली नहीं कर पा रहे, डाउनलोड स्पीड आपकी कम हो गई है, तो आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। दूसरी चीज़ होती है बॉटल नेक। बॉटल नेक का मैं मेजर रीजन होता है, जैसे सपोज आपके घर में पांच मेंबर, छह मेंबर, सात मेंबर, यूजुअली जिम्स के अंदर सौ सौ मेंबर होते हैं, वाईफाई लगा हुआ है एंड वो सबके फोन्स के साथ जब वो कनेक्टेड होता है तो क्या होता है, हर फोन पे वो एक्चुअल जो एक्यूरेट स्पीड है वो नहीं मिल पाती। जहाँ पे डाउनलोड हो रहा होगा वहाँ स्पीड ज़्यादा जारी होगी, जहाँ नहीं हो रहा होगा, जहाँ से सर्फिंग हो रही है वहाँ पे स्पीड कम होगी, और उसकी वजह से जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा गंदा जो है वो जाता है। तीसरी चीज़ होती है हमारी स्पीड की, जो कि हर राउटर की अलग अलग होती है। तो काफ़ी प्ला, प्लान्स होते हैं जिसमें आपको एक जीबीपीएस का स्पीड जो है वो मिल जाता है, बट कई राउटर्स ऐसे होते हैं जो पचास एम बी, सौ एम बी तक ही स्पीड जो है उसको सपोर्ट कर पाता है। जैसे मेरा प्लान है फोर हंड्रेड एमबीपीएस का, तो उसके अंदर क्या है कि हमें यहाँ पे जो स्पीड है उसके लिए राउटर भी हमारा उस हिसाब से होना चाहिए जो कि हमारी एक्चुअल 400 Mbps, 300 Mbps जो है वो दे दे। अगर मैं यही 50 Mbps, 100 Mbps वाला राउटर जो है लगा दूंगा तो ऑटोमेटिकली जो हमारी स्पीड है वो फिर 100 Mbps ही आएगी। उसकी वजह से क्या होगा कि मैं जो प्रॉपर एक मजा है 300 Mbps, 400 Mbps का वो नहीं ले पाऊंगा। सो, आज की डेट में आपको मैं एक सजेस्ट करूंगा कि एक बारी पैसे थोड़े से फालतू खर्च लेना, बट जो चीज ले रहे हो बढ़िया लो। सो वाईफाई सिक्स आता है जो कि एडवांस, एंड यहाँ पे हमारे पास है आसुस की तरफ से आने वाला है इनका A X eighteen hundred dual band, and ये होने वाला है स्मार्ट वाईफाई सिक्स टेक्नोलॉजी के साथ। बाकी अगर मैं यहाँ पे इसके बेस्ट पार्ट की बात करूं तो नॉर्मल राउटर के मुकाबले ये ऑलमोस्ट 80% जो है रेंज बढ़ा देता है, आपको पावर डिलीवरी जो है वो बेटर देता है, एंड यहाँ पे आपको बॉटल नेक का इशू जो है वो भी नहीं आने वाला। सो कैसे product है, क्या क्या features आपको यहाँ पे मिलते हैं, क्या आपको product लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। डब्बा खोल लेते हैं।